नमस्कार आप देख रहे हैं वेटाइम नियूस बढ़ते हैं जारखन की खबरों की ओर जारखन में पारा सुक्षकों का आंदोलन जारी है तेट पास पारा सुक्षक वितनवान की बांगों लेकर मंतरी और सत्ता धारी दलों के कारेले का घिराओ कर रहे हैं इसी गड़ी में शनिवार को उन्होंने राची में राज़त के प्रदेश कारेले का घिराओ किया और जमकर नारे बाजी की तेट पास पारा सुक्षकों ने कहा कि सरकार ने हमारे साथ वादा खिलाफी की है सरकार चुनावी वादे में कही थी कि जब राज़े की सत्ता में आएंगे तो सुक्षकों की मांग को पूरा करेंगे लेकिन अब मंतरियों की ओर से सिर्फ आश्वासन हमें मिल रहा है अगर इसी तरीके से आश्वासन हमें मिलता रहा तो आने वाले 15 नवंबर को पारा सिक्षक अपनी ताकत दिखाएंगे और जिस तरीके से रगवरदास को मुख्यमंतरी के पद से हटाने का काम कर सिक्षकों निकिया था उसी तरीके से हेमन सोरेन को मुख्यमंतरी के पद से हटाने का काम करेंगे समान वेतनमान और सीधी निवक्ति की मांको लेका सिख्षक अभी तक कई दिनों से आंदोलन रथ हैं आज हम राची के RJD कारियाले का घराव करने के लिए पूरे तमाम पारा टीचर जो टेट पास हैं आए हुए हैं यहाँ पे घराव करने के लिए इस सरकार जो अपनी वादा की थी कि जैसे ही हम अपनी सरकार में आएंगे तीन माहना के अंदर हम आपकी जो मांग है पूरी करेंगे जो बेतन मान है उसको पूरा करेंगे सरकार अपने वादे से मुकर गई है इसी कारी के लिए लेकर के हम लोग छुब्द हैं कि सरकार अपनी वादा से मुकर गई है हम लोग को पूरा नहीं कर रही है और इसी के लिए हम लोग घराव करने के लिए आए हुए है अगला स्टेप है कि हम लोग सरकार को चितावनी दे रहे हैं कि हम लोग पूरे जितने भी 14,42 पारा टीचर टेट पास जो हैं आत्मदा करेंगे और अधिसरकार हमारी बातों को 15 नमुंबर के पहले पूरा नहीं करती है तो हम लोग वही दोहराएंगे जो रगवर सरकार को हम लोग ने किया था काला जंडा दिखाए था रूस से बूरा अस्तर इनका कर देंगे ताकि अगला ये नहीं पूरा खंदान इनका जो है सो नहीं आप आएंगे एक भी पद पे मुख्यमंत्री का सपना ही बूल जाएंगे हम लोग के साथ बहुत अन्या हो रहा है मैं चैनल के माधियम से मीडिया बंदू के माधियम से उनको आवाई देना चाहता हूँ कि हमारी जो मांग जाएज है आप कुछ देख रहे हैं हम लोग टेट पास हैं टीचर बनने की साईरी आहरता को रख रहे हैं कि अवाई बनने की साईरी जोग जाएज देख रहे हैं